गुरुजी जनक के लिए ओडिशन स्थल तक का रास्ता बनाते हैं. वह उसे अपना सर्वश्रेष्ट देने के लिए प्रेरित करते हैं. गुरुजी के दयालू शब्दों से जनक को प्रोथ साहन मिलता है. वह मंच पर जाती है, जिससे ब्रिजभूशन काफी हैरान हो जाता ह ब्रिजभूशन डांस रेयलिटी शो के मुख्य जज भी है. जनक ने शांदार प्रदर्शन किया. जज जनक को एक पेशेवर डांसर की तरह नाचते देखना पसंद करते हैं. वे उसे विभिन रीते शैलियों का प्रदर्शन करने का कारे देते हैं. जनक अपनी प्रतिभा गुरुजी ब्रिजभूशन से कहते हैं कि जनक उनकी चात्रा है और वह बहुत प्रतिभाशाली है. वह जनक के लिए नाम, शोहरत और सफलता कमाने का माध्यम बन गए है. गुरुजी के चात्र जनक को मंच पर परफॉर्म करते देख इर्शया करते हैं. उन्हें आश्चर होता है कि गुरुजी ने कैसे जनक का समर्थं किया और उसे टैलेंच शो में भाग लेने के लिए लाया. गुरुजी जनक की चिपी प्रतिभा को सामने लाने के लिए द्रिर संकल्पित है. वह अपने प्रदर्शन के माध्यम से अपनी शालीनता और सकारातमक्ता दिखाती है. जिसके कारण ओडिशन राउंड में उसका चैन हो जाता है. हाला कि इससे उनके अन्य चात्र उनके खिलाफ हो जाते है. उनकी अस्वीकृती के बावजूद गुरुजी उनकी राय से अप्रभावित रहते है. वह जनक को शीष पर पहुँचने में मदद करने पर केंद भूशन सारवजनिक रूप से जनक को स्वीकार करेंगे.